Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ वो ट्विन फ्लेम्स की करंट एनर्जी के ऊपर बनाने जा रही हूँ। स्पेशली डिवाइन फेमिनाइन की जो एनर्जी है वो मैं बताऊँगी, क्योंकि डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम बहुत ही ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में है, बहुत ही ज़्यादा एक पॉजिटिव एनर्जी को क्लेम कर रही है और आप इसको फील भी कर रही हैं। तो जो भी डिवाइन फेमिनाइन है बहुत ही ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में है या बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी को फील कर रही हैं, इस टाइम अपने अंदर फील कर रही हैं, अपने आसपास पॉजिटिव एनर्जी को देख रही हैं, ठीक है। तो ऐसी डिवाइन फेमिनाइन का यहाँ पर एक टेस्ट हो सकता है आपके कार्मिक पार्टनर के थ्रू, ठीक है। आप डिवाइन आपका टेस्ट ले सकता है, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन का टेस्ट हो भी रहा है। सो बी केयरफुल, क्योंकि इस टाइम आपके कार्मिक पार्टनर आपको कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, आपको मैनिपुलेट कर सकते हैं, आपको हो सकता है आपके लिए वो प्रपोजल आगे से लेकर आएँ आपके लिए डिवाइन फेमिनाइन, ठीक है। क्योंकि बहुत सारी डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी को क्लेम कर रही हैं, ठीक है। अबेंडेंस आ रही है और प्रोग्रेस हो रही है उनकी लाइफ में, उनकी फैमिली में बहुत सारे पॉजिटिव चेंज आ रहे हैं, डिवाइन फेमिनाइन के लाइफ में बहुत सारे पॉजिटिव चेंज आ रहे हैं। तो यस, इस टाइम इस टाइप की एनर्जी है डिवाइन फेमिनाइन के साथ। बट जब जब आप एक हाई वाइब्रेशन में जाती हैं, जब जब आप पॉजिटिव एनर्जी क्लेम करती हैं, तब तब आपका एक टेस्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर डिवाइन फेमिनाइन आपका टेस्ट हो रहा है डिवाइन की तरफ से, ठीक है। यहाँ पर आपके कार्मिक पार्टनर आपको कॉल कर सकते हैं, आपको प्रपोजल दे सकते हैं और वो इस तरीके से बात करेंगे कि आप हैरान हो जाएंगे कि मैं आ, जो पाँच साल दस साल पहले बात करती थी इस पर्सन से, तब ये पर्सन कैसा था और ये आज पर्सन कैसा है। तो यहाँ पर आप धोखा खा सकती हैं कि मेरा पर्सन जो पहले था वो अब चेंज हो हो चुका है, ठीक है। आप हो सकता है आ, बहुत से डिवाइन फेमिनाइन ये सोच लें कि मेरा ट्विन फ्लेम तो वापस आ नहीं रहा है, या मेरे डिवाइन मैस्कुलाइन जो हैं वो कहीं और ही बिज़ी हैं, मुझ पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, मेरा जो कार्मिक पार्टनर है वो चेंज हो गया है और अब मैं फिर से कमिटमेंट दे दूँ या फिर से रिलेशनशिप में चले जाऊँ कार्मिक पार्टनर के साथ। तो प्लीज़ आपको यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं करना है। और आपके जो कार्मिक पार्टनर हैं उनकी भी एनर्जी ऐसी है आपको लेकर एक मिसिंग वाली एनर्जी है, ठीक है। आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आप क्या कर रहे हो, कार्मिक पार्टनर कभी अपनी लाइफ के बारे में आपको नहीं बताते उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, बट आपकी लाइफ में जो चल रहा है वो आपसे किसी ना किसी तरीके से पूछने की कोशिश कर सकते हैं।
और करते भी हैं, ठीक है? क्योंकि जो कार्मिक पार्टनर होते हैं वो कभी अपने लाइफ के बारे में ज़्यादा ना बताकर आपकी लाइफ में क्या चल रहा है उसमें इंटरेस्ट लेते हैं। तो जो डिवाइन फेमिनाइन बहुत ही ज़्यादा प्रोग्रेस कर रही हैं अपनी लाइफ में, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अबंडेंस आ रही है, तो इस बीच में आपके कार्मिक पार्टनर आपको कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, आपको प्रपोजल दे सकते हैं। सो आप केयरफुल रहिएगा क्योंकि इस टाइम कार्मिक पार्टनर की एनर्जी मुझे ऐसी फील हो रही है, ऐसी लग रही है कि आपको वो कांटेक्ट करेंगे या आपसे कोई भी मिलने की बात कर सकते हैं या आपसे आपकी फैमिली के बारे में कोई बात कर सकते हैं या आपकी पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है उसमें इंटरेस्ट ले सकते हैं। सो, अब ये सब आपके ऊपर है कि आपको कैसे एक्शन लेना है, कैसे सामने वाले पर्सन से बात करनी है, ठीक है? क्योंकि कार्मिक कभी भी आपको वो फील नहीं करा सकते जो आपके काउंटर पार्ट फील कराते हैं। आपके काउंटर पार्ट आपसे दूर होंगे तब भी उनके लिए आप बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव ही फील करेंगी, वो आपके साथ होंगे तब भी आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील करेंगी, मेंटल पीस फील करेंगी, इनर पीस फील करेंगी अपने काउंटर पार्ट के साथ। बट आपका जो कार्मिक पार्टनर होगा अगर वो चेंज होकर भी आ जाएँगे आपकी लाइफ में, ठीक है, आप एक दिन उनके साथ खुश रहेंगे, दो दिन उनके साथ खुश रहेंगे, दस दिन, या हो सकता है आप काफ़ी टाइम तक खुश हैं, बट एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको फिर से लगेगा कि मैंने अपने पार्टनर से, कार्मिक पार्टनर से बात करके गलती कर दी या कार्मिक पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में जाकर गलती कर दी। तो कार्मिक कभी भी आपको खुश नहीं रख सकते, आप कभी खुश नहीं रह सकती, आपकी एनर्जी उनसे कभी भी मैच नहीं करती है, ठीक है। आपके काउंटर पार्ट से वो आपके साथ हैं तब भी आप खुश हैं, नहीं साथ हैं तब भी आप खुश हैं। एक टाइम ऐसा आता है जब डिवाइन फेमिनाइन अपने काउंटर पार्ट के साथ होती है, बहुत खुश होती है, और अगर उनके काउंटर पार्ट उनके साथ नहीं है और डिवाइन फेमिनाइन ने अपना इनर वर्क भी कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, बैलेंस हो चुकी है, तो उस टाइम में डिवाइन मैस्कुलाइन उनके साथ नहीं होते तब भी उनका लाइफ बैलेंस होती है, वो खुश रहती है डिवाइन फेमिनाइन, क्योंकि उधर डिवाइन फेमिनाइन इधर बैलेंस हो जाती है, उधर डिवाइन मैस्कुलाइन पर वर्क चलता रहता है कंटिन्यू, ठीक है। तो इस टाइम जो आपके काउंटर वो कार्मिक पार्टनर हैं उनकी एनर्जी मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी फील नहीं हो रही है। वो आपके लाइफ में आएंगे, बहुत अच्छे से बात करेंगे, ठीक है, आपको लगेगा ये पर्सन जो कार्मिक पार्टनर मेरा चेंज हो गया है या बहुत ही इसमें पॉजिटिव चेंज आ गए हैं, तो आप धोखा मत खाइएगा, ठीक है। कोई पॉजिटिव चेंज नहीं है, वो सिर्फ आपको देखना चाहते हैं, आपकी लाइफ को देखना चाहते हैं, आप क्या कर रहे हो, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपकी फैमिली में क्या चल रहा है, आप अभी तक वहीं पर हो या आगे बढ़ चुके हो, ठीक है। अब बहुत उल्टी तरीके से भी बात कर सकते हैं, मतलब आपका जॉब नहीं था, अब आपका जॉब लग गया है, तो वो ये सोच सकते हैं कि ये अरे तुम्हारी पहले तो जॉब नहीं थी और अब तुम जॉब कर रही हो, ऐसे कैसे कर सकती हो, ऐसे कैसा हो सकता है। तो कार्मिक पार्टनर इस तरीके से आपसे बात कर सकते हैं।
ठीक है? और ये भी बोल सकते हैं कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, अब मैं फिर से तुम्हारे साथ रिलेशनशिप चाहता हूँ या मुझे माफ़ कर दो, इस तरीके भी, इस तरीके की भी आपकी कार्मिक पार्टनर की एनर्जी है और वो इस टाइम में आपको कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो था आ, कुछ डिवाइन फेमिनाइन के लिए जहाँ कार्मिक पार्टनर आपके लाइफ में थर्ड पार्टी बनकर आ सकते हैं डिवाइन फेमिनाइन, ठीक है। अब मैं दूसरी टाइप की डिवाइन फेमिनाइन की बात कर लूँ जिनकी एनर्जी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है, जहाँ ना तो डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में कोई कार्मिक पार्टनर है, ना ही डिवाइन मैस्कुलाइन की लाइफ में कार्मिक पार्टनर है। दोनों लोग बहुत अच्छे से इनर वर्क कर रहे हैं, दोनों बैलेंस हैं और दोनों बहुत ही ज़्यादा एक हाई वाइब्रेशन में, भले ही चाहे आपके पार्टनर आपको कांटेक्ट ना कर रहे हों, आपसे बात ना कर रहे हों, पर दोनों तरफ की जो एनर्जी है बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा लविंग एनर्जी है, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है, ठीक है। और इस एनर्जी को मैं काफ़ी टाइम से ही फील कर रही हूँ और मैं चैनलिंग में बार बार दे रही हूँ। कोई एक ऐसा ग्रुप है जिसमें डिवाइन फेमिनाइन अपने रीयूनियन के बहुत ज़्यादा करीब है, ठीक है। तो इसमें ना तो डिवाइन फेमिनाइन के लाइफ में कोई कार्मिक पार्टनर है, ठीक है, कार्मिक जो बैगेज था आपका या आपके पार्टनर का वो पूरी तरीके से रिलीज़ हो चुका है, आप दोनों अपनी अपनी लाइफ में प्रोग्रेस कर रहे हो, या बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन अपने काउंटर पार्ट से बात कर रही हैं तो आपको पता चल रहा होगा कि उनकी लाइफ में भी पॉजिटिव चेंज आ रहे हैं, ठीक है। तो ये second type of divine feminine थी जिनकी बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है। एंड थर्ड टाइप जो है वो ये है डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में जो आपके काउंटर पार्ट हैं उनका हार्ट चक्र एक्टिवेट हो रहा है, जिस तरीके से मुझे चैनलिंग हुई है, ठीक है। या डिवाइन फेमिनाइन को इस टाइम बहुत ज़्यादा अपने हार्ट चक्र पे बहुत ज़्यादा पेन या हैवीनेस फील हो रहा है, या हार्ट चक्र स्पिन करता हुआ फील फील हो रहा है आपको, या सेंसेशन हो रही है, टिंगलिंग हो रही है, या हार्ट चक्र पे बहुत ज़्यादा आपको हीट फील हो रहा है, तो ये आपके काउंटर पार्ट का कहीं ना कहीं हार्ट चक्र एक्टिवेट हो रहा है इस टाइम, जो आप एनर्जी को आ, फील कर रही हैं अपने काउंटर पार्ट की, ठीक है। तो बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन हैं जो इस एनर्जी को फील कर रही हैं, तो ये आपके काउंटर पार्ट का कहीं ना कहीं हार्ट चक्र एक्टिवेट हो रहा है इस टाइम। हार्ट चक्र की जितनी भी निगेटिविटी है वो रिलीज़ हो रही है आपके पर्सन की, ठीक है। ये तो थी दूसरी टाइप की। थर्ड टाइप की जो डिवाइन फेमिनाइन फेमिनाइन है उनकी एनर्जी बता रही हूँ। ये मुझे चैनलिंग ड्रीम में हुई थी, जिसमें डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन हैं और मुझसे डिवाइन मैस्कुलाइन ये शिकायत कर रहे हैं अपने कार्मिक पार्टनर की, ठीक है। डिवाइन फेमिनाइन वहाँ पर नहीं है, कार्मिक पार्टनर हैं और डिवाइन मैस्कुलाइन है। जहाँ डिवाइन मैस्कुलाइन मुझे आ, जो कार्मिक पार्टनर है उनकी शिकायत कर रहे हैं, तो जो कार्मिक है वो बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा हावी हो रही है आपके काउंट आपके काउंटर पार्ट पे, बहुत ही ज़्यादा ब्लेम कर रही है आपके काउंटर पार्ट को, और बहुत ही गंदा वाला सीन देखा, आपके जो पार्टनर हैं, आपकी जो थर्ड पार्टी है, आपके काउंटर पार्ट की, बहुत बदतमीज़ी से बात कर रही है और उन पर बहुत ज़्यादा हावी हो रही है, उनके और उनकी चलने नहीं दे रही अपने आगे, ठीक है। तो जो डिवाइन मैस्कुलाइन की लाइफ में कार्मिक पार्टनर है, बहुत ही ज़्यादा इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन को परेशान कर रही है, डिवाइन मैस्कुलाइन के ऊपर हावी हो रही है, अपने आगे वो किसी भी तरीके से काउंटर आपके काउंटर पार्ट की चलने नहीं दे रही है, ठीक है। वो चाह रही है जो मैं करूँ या मैं जो कर रही हूँ उसको ही सही बोलो, ठीक है। मैं जो बोलूँ वो भी सही है, मैं जो करूँ वो भी सही है, डिवाइन मैस्कुलाइन गलत है। और इस बात से डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही ज़्यादा परेशान है। आपके काउंटर पार्ट और आपकी थर्ड, जो उनकी लाइफ में थर्ड पार्टी है, उनके बीच बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़े इस टाइप के चल रहे हैं, ठीक है, जो कि कार्मिक एनर्जी रिलीज़ होने का साइन है। तो इस टाइप की भी एनर्जी मुझे पिक हुई है आपके काउंटर पार्ट की, जहाँ पे आपके काउंटर पार्ट की जो थर्ड पार्टी है वो यही है, इस टाइप की है कि मैं हाँ बोलूँ तो तुम भी हाँ बोलो, मैं ना बोलूँ तो तुम भी ना बोलो, मैं जो करूँ वो सही है, मैं जो तुम जो करो वो गलत है। तो इस तरीके से काउंट जो कार्मिक पार्टनर है उसको उसने बहुत बुरी तरीके से डिवाइन मैस्कुलाइन को फंसा रखा है और अपनी ही चला रही है एक तरीके से, उन पर हावी हो रही है। और डिवाइन मैस्कुलाइन जो है मुझसे शिकायत कर रहे हैं, मैं बैठी हूँ और काउंटर पार्ट है और काउंटर पार्ट की जो थर्ड पार्टी है, कार्मिक पार्टनर है, वो भी है। वो जो हैं डिवाइन मैस्कुलाइन मुझसे शिकायत कर रहे हैं कार्मिक पार्टनर की कि ये ऐसी है या ये वैसी है, इसने मुझसे ये बोला, इसको ये तमीज़ नहीं है, वो तमीज़ नहीं है। तो मुझे बोलने का मौका ही नहीं मिला, सीधे कार्मिक पार्टनर आपके जो डिवाइन मैस्कुलाइन उन पर हावी हो गई, ठीक है। उसने ना ही ये देखा कि सामने वाला कौन है, सामने कौन बैठा है, कोई भी उसको परवाह नहीं है इस टाइम में, इतनी ज़्यादा हावी हो रखी है थर्ड पार्टी आपके काउंटर पार्ट पे, ठीक है। तो जो थर्ड टाइप की डिवाइन फेमिनाइन है, थर्ड टाइप की जो एनर्जी है डिवाइन फेमिनाइन के लिए, वो यही है कि आपके काउंटर पार्ट की लाइफ में भी जो कार्मिक पार्टनर है उसकी निगेटिविटी बहुत तेज़ी से रिलीज़ हो रही है, बहुत ही ज़्यादा सरफेस पर है, ठीक है। यहाँ पर अगर ऐसा है आपके काउंटर पार्ट के आपको कहीं से साइन मिल रहा है या लग रहा है आपके काउंटर पार्ट की लाइफ में थर्ड पार्टी के साथ बहुत ही अप्स डाउन चल रहे हैं, कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है, तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी बीच में जाने की ज़रूरत नहीं है, बीच में बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप बस अपना इनर वर्क करते रहिए और अपने आप पर ध्यान दीजिए, ठीक है।
तो आज की जो एनर्जी थी वो कार्मिक पार्टनर को लेकर ज़्यादा थी, ठीक है? पर इसी इसी एनर्जी में कुछ डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में हैं, बहुत ही ज़्यादा अपने रियूनियन के करीब हैं। तो ऐसे लोग बहुत रेयर हैं जो अपने रियूनियन के करीब हैं। बट इस टाइम कार्मिक एनर्जी बहुत ही ज़्यादा हावी हो रही है और कार्मिक एनर्जी बहुत बुरी तरीके से रिलीज़ हो रही है। डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में भी हो सकता है आपके कार्मिक पार्टनर आपको कांटेक्ट करें या आपको बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करें, तो यहाँ पर आपको सावधान रहना है, ठीक है। सोच समझ कर कोई डिसीज़न लेना है, आपको कैसे बात करनी है कैसे नहीं करनी है, ये सब आप पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।